Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Unfold Learning. और आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक और solution video from ICSE concise mathematics class 6 from selina publication, जिसकी theme 3 algebra का chapter 16 Simple linear equation की exercise 16 a हम सॉल्व कर रहे थे। और इस एक्सरसाइज से क्वेश्चन नंबर 1 से लेके क्वेश्चन नंबर 2 तक के सोल्यूशन मैं ऑलरेडी अपने चैनल पेज पर प्रीवियस वीडियो में अपलोड कर चुकी हूँ, जिसकी PLAYLIST की लिंक आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं। और आज हम सीखेंगे ट्रांसपोजिशन में डिवीजन या फिर मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं। तो ये थर्ड क्वेश्चन है, इसमें फर्स्ट पार्ट गिवन है three x equal to twelve. तो यहाँ पर हम देख सकते हैं थ्री एक्स का मतलब है थ्री और एक्स का मल्टीप्लिकेशन हो रहा है। तो अगर यहाँ पर नंबर के साथ किसी वेरिएबल का मल्टीप्लिकेशन हो रहा होता है तो हम वेरिएबल को यहीं की यहीं छोड़ देते हैं, और जब हम एल एच एस से आर एच एस साइड ले जाएंगे तो इससे ये जो वेरिएबल मल्टीप्लाई हो रहा था वो दूसरे साइड में डिवाइड हो जाएगा। सो ये कैंसिल हो गया थ्री फोर टाइम्स, तो x की वैल्यू आ गई है 4। Similarly two y is equal to nine, तो यहाँ पर टू और y का मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, y को हम यहीं छोड़ेंगे, नाइन एज इट इज लिख लेंगे, और टू यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा तो इसके साथ ये डिवाइड हो जाएगा। तो ये एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, इसको हम मिक्स फ्रैक्शन में आंसर करके लिखेंगे। सो नाइन डिवाइडेड बाय टू को मिक्स फ्रैक्शन में हम लिख पाएंगे four one by two. Mix fraction में करना प्रीवियस वीडियो में भी बता चुकी हूँ। Next is five z is equal to eight point five, तो z को हम यहीं छोड़ेंगे, एट पॉइंट फाइव को हम डिवाइड कर देंगे फाइव के साथ। तो यहाँ मैं आपको डिवाइड करके भी दिखा देती हूँ। एट पॉइंट फाइव को हमने फाइव से डिवाइड करना है, फाइव वन ज़ा फाइव, ये माइनस करके आ गया थ्री, ये डेसिमल इधर चला गया और आ गया फाइव, सो सेवन आ गया, सो सेवन फाइव ज़ा इज थर्टी फाइव, सो one point seven is the answer. Next we have two point five m is equal to seven point five, तो m को हम यहीं की यहीं रखेंगे, सेवन पॉइंट फाइव से हम टू पॉइंट फाइव डिवाइड करेंगे। ये डेसिमल हटाया, नीचे टेन आ गया, ये डेसिमल हटाया, ऊपर टेन आ गया, ये दोनों टेन से टेन कैंसिल हो गए और ट्वेंटी फाइव में ये थ्री टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, सो m की वैल्यू आ गई है three. Next is three point two p is equal to sixteen, तो p को हम यहीं के यहीं छोड़ेंगे, सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे हम थ्री पॉइंट टू को, ये डेसिमल हटाया, ऊपर हम टेन ले गए, सिक्सटीन की टेबल में ये टू टाइम्स कैंसिल हो जाएगा और टू की टेबल में ये फाइव टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, तो p की वैल्यू आ गई है हमारे पास फाइव।
Next we have two a is equal to four point six, तो ए को हम यहीं छोड़ेंगे, 4.6 के नीचे ले जाएंगे 2 और ये डिवाइड में आ जाएगा 10 डेसिमल हटा के। 2 से हमने इसको डिवाइड किया, 2 टू ज़ा 2 थ्री ज़ा, तो अब हमारे पास है 23/10। हम यहाँ डेसिमल लगा सकते हैं, सो 23 हम एज इट इज लिखेंगे। यहाँ पर एक ज़ीरो है तो पीछे से हम 1 काउंट करके यहाँ पर लगा देंगे decimal, so it is 2.3। So next question we have x upon two is equal to five, तो यहाँ पर x न्यूमरेटर में है और डिनोमिनेटर में है 2, तो मतलब ये दोनों क्या है फ्रैक्शन में और 2 इसको डिवाइड कर रहा है, तो इस 2 को हम इस साइड ले जाएंगे, नीचे वाला टर्म इस तरीके से ले जाएंगे ऊपर, मल्टीप्लिकेशन में हो जाएगा, डिवाइड है अगर एल एच एस साइड में तो ये मल्टीप्लिकेशन में चला जाएगा आर एच एस साइड में। तो हम x को यहीं छोड़ेंगे, 5 इंटू टू मतलब इसकी वैल्यू आ जाएगी 10। Similarly y upon three is equal to minus two, तो y हम यहीं लिखेंगे, माइनस टू को हम 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे, so y is equal to plus minus is minus three two is six. A upon five is equal to minus fifteen, so a is equal to minus fifteen into five, so a will be plus minus is minus fifteen five is seventy five. अब हम यहाँ देखेंगे इस क्वेश्चन में z upon four is equal to three one by four, इसको हम सिंपल फ्रैक्शन में पहले कन्वर्ट करेंगे, तो थ्री फोर is twelve plus one is thirteen by four, so z is equal to thirteen by four into ये ऊपर चला जाएगा 4, ये 4 से ये 4 cancel, we got this as 13, so z की वैल्यू आ गई है हमारे पास 13। Next we have m upon six is equal to two one by two, two two ज़ा four plus one is five by two, तो m is equal to five by two multiplication by six, so ये 2 से कैंसिल हो गया 3 टाइम्स एंड फाइव थ्री ज़ा इज फिफ्टीन, सो m की वैल्यू आ गई 15। Next is n upon seven is equal to minus two point eight, तो हम n को लिख पाएंगे minus two point eight multiplied by seven और प्लस माइनस का माइनस हो जाएगा और इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे we'll get 19.6 as the answer. Next question is minus two x is equal to eight, तो x को हम यहीं रखेंगे, 8 के डिवीजन में चला जाएगा माइनस टू। अब ये जो माइनस है ये तो चला जाएगा ऊपर बिकॉज निगेटिव जब भी साइन होता है चाहे न्यूमरेटर में हो चाहे डिनोमिनेटर में हो हम उसको ऊपर ही लिखते हैं न्यूमरेटर में, और ये 2 से कैंसिल हो गया 4 टाइम्स, तो x की वैल्यू आ गई हमारे पास minus four. Next we have minus three point five y is equal to fourteen, so y is equal to fourteen upon minus three point five. ये डेसिमल हटाया, 0 लगाया, सेवन टू ज़ा सेवन फाइव ज़ा फाइव टू ज़ा। अब ये जो माइनस साइन है तो ऑटोमेटिकली ऊपर चला जाएगा और टू टू ज़ा होता है फोर, सो वाई की वैल्यू आ गई minus four. Similarly minus five z is equal to four, so z will be equal to four upon minus five, जिसको हम लिख पाएंगे एज माइनस, इसको जब हम डिवाइड करेंगे इट इज जीरो पॉइंट एट, या फिर माइनस फोर पॉइंट फाइव भी आप लिख सकते हैं। Next we have minus five is equal to a plus three. अब ये हम वापस क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू की तरह ही सॉल्व करेंगे। यहाँ पर ये जो ए है इसको हम इस साइड ले जाएंगे, मतलब आर एच एस को एल एच एस की साइड में और एल एच एस को आर एच एस की साइड में, क्योंकि जो भी वेरिएबल होता है, मतलब A B C D X Y Z जो भी वेरिएबल होता है उसको हम हमेशा एल एच एस साइड में ही रखते हैं। तो ये क्वेश्चन चेंज होके a plus three is equal to minus five हो गया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं दिस इज प्लस थ्री, तो एल एच एस साइड में ए रखेंगे, माइनस फाइव ऑलरेडी था, इसका प्लस यहाँ आके माइनस हो जाएगा, so minus five minus three is minus eight, so ए की वैल्यू आ गई है minus eight. Next is two is equal to p plus five, तो अगेन हम इसको एल एच एस साइड में ले जाएंगे, p plus five is equal to two हमारा क्वेश्चन हो गया। So p is equal to two, यहाँ ये प्लस का फाइव है, आर एच एस में जाएगा तो माइनस का फाइव, तो ये हो जाएगा माइनस का three. Next is four point five is equal to m minus two point seven, तो अब हम इसको फिर से रीअरेंज करके लिखेंगे m minus two point seven is equal to four point five. अब हम m को यहीं छोड़ देंगे, is equal to four point five plus two point seven, ये माइनस का था, इधर आएगा तो ये प्लस का हो जाएगा। On addition we'll get seven point two. ये मैं पहले भी करा चुकी हूँ, addition, subtraction, decimal, fraction and everything, you can check out the channel. Next is three two by five is equal to x minus two one by three. तो मैं इस सिंपल, सो मैं इस क्वेश्चन को सिंपल फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दूंगी। सो यहाँ पर ये क्वेश्चन हो जाएगा x minus three two ज़ा six plus one is seven by three is equal to five three ज़ा fifteen plus two is seventeen by five. Okay, so now we'll take the x here और सेवनटीन बाय फाइव को हम प्लस करेंगे सेवन बाय थ्री के संग, तो ये आ जाएगा एलसीएम में फिफ्टीन और सेवनटीन में three times will give fifty one और सेवन में five times will give thirty five, so it will be eighty six by fifteen, जिसको हम मिक्स फ्रैक्शन में लिख पाएंगे five eleven by fifteen as the answer. Next question is five is equal to m plus three four by seven, तो हम इसको इस साइड ले जाएंगे, m plus 3 4 by 7 को 7 3 is 21 plus 4 is 25 by 7 is equal to 5 इस तरीके से लिख सकते हैं। So m will be equal to 5 minus 25 by 7. So taking LCM as 7, 7 5 is 35 minus 25 we'll get 10 by 7. और 10 by 7 को हम मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिख पाएंगे as 7 1 7 3 by 7. So m की वैल्यू है 1 3 by 7. Next question we have minus 2 1 by 5 is equal to y minus 4. तो हम y minus 4 को इस साइड ले जाएंगे and we can write this as minus 5 2 10 11 by 5. So y is equal to minus 11 by 5 plus 4 हो जाएगा। अब यहाँ पर हम LCM लेंगे as 5, 5 में ये 1 टाइम्स जाएगा, so it will be minus 11 और यहाँ पर 1, 1 में ये 5 times, 5 4 is 20. So we'll get here plus 9 by 5 जिसको हम लिख पाएंगे 1 4 by 5. So y की वैल्यू आ गई है 1 4 by 5 as the answer. So hence these are the solutions and I hope आपको मेरे सोल्यूशन वीडियो ज़रूर पसंद आ रहे होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट या क्वेरी है तो आप मेरे चैनल के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके या फिर मेरे telegram ग्रुप जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन की है वहां से आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं, अपने डाउट्स एंड क्वेरीज पूछ सकते हैं। At last please do share my videos with your family and friends and don't forget to subscribe my channel. Thank you for watching.